किया आप भी रूब डी की परिच्छा को अपनी जीवन की अंतिम परिच्छा बनाना चाहते हैं और इसी परिच्छा में जंडे गारना चाहते हैं तो इस परिच्छा में झंडे गार ने के लिए मैं आपको तीन इस्टिप बताता हूं अगर आपनी यह तीन इस्टिप को फॉलू कर लिया तो डेफिनेटली आप डूब डी में सेलेक्शन लेके मानोगे और आपने जो स्कोर है कम से कम सेवेंटी प्लस होडा फिर पहला पॉइंट जो मैं आपको बताता हूं सुनिया एज्याम ओर्येंटोट होडा लेगे जो 15 मौक होड़े ना वो तुमारे सुपर मौक होड़े सुपर मौक का मतलब यह है कि वह मौक होड़े कि जिसमें आपके जो स्टेंडर है वो थोड़ा सा मेंटेन होड़ा कई बार ऐसा होता है कि पेपर हमारा हमने जैसा सोचा होता तो जैसा सोचा है वैसा paper आया तो आपके 50 mock काम करेंगे और जैसा सोचा उससे cutting level का paper आया तो आपके 15 mock काम करेंगे तो आप 50 plus 15 इन mock को जरूर सोल कीगे दूदरा point ये है कि ये 55 बहुत तो आपको सोल करने है मैंने क्या किया है और पूरे 5 साले टीम ने क्या काम किया है कि science के 1000 questions expected तैयर पिये हैं मतलब अगर science के 1000 expected questions आपने solve कर लिये और इनके concept को आपने मन न अताल लिया तो मैं ऐसा दावे के साथ क्या हूँ कि जो science का portion आना है 25 नमबरों की science आनी है उसमें से कम से कम आपके 22 प्लस 23 प्लस नमबर आएंगो तो दूसरा काम आपको ये करना है पहला काम आपको करना है एक तो 65 more test देने हैं और उसके बाद दूसरा काम करना है कि science के 1000 questions की PDF जो मिलने वाली है उसको पूरा solve करना है तीजरा काम आपका है साम के 7 बज़े वाली क्लास होती है 7-8 ये मेरी वो क्लास होगी जिसमें मैं आपको 45 नमबर की तयारी का हूँगा ये 45 नमबर की तयारी जीके और science को मिला के होगी जो आपको कह सकते हो कहिने के इस lecture में में मदग करेगी मैं अपने तरफ से पूरी तरह से दावा करता हूँ और ये गरंटी लेता हूँ कि अगर आपने साम के 7 बज़े वाली क्लास को regular attend दिया तो regular attend करने से आपके जो 45 नमबर आने हैं जीके और science को मिला कर उसमें कम से कम आप 40 के आसपास score करोगी अब ये जो 40 के आसपास score होगा यही वो होगा जो आपके selection में मदग करेगा और गड़ित और रिजनेट इसमें ज्यादा तर लोग स्कोर कर लेते हैं और ये mostly लोगों कर साही होता है जो भी selection decide करेगा वो ये 45 नमबर का point decide करेगा तो ये सामके 7 बजली प्लास तो YouTube पर फ्री है और बाती जो मैंने आपको बताया 65 मौक्ट यानि 50 प्लस 15 मौक्ट उसके साथ साथ 8000 कोश्चन की पीड़िया ये सिर्फ और सिर्फ आपको 199 में में मिले रहा तो अगर आप इस दोनों चीज़ों पर लेना चाहते हैं यानि 50 प्लस 15 मौक्ट और 1000 कोश्चन साइंस के तो नीचे दिये ड़े नमबर के call कीजिए मैं नमबर इसका कमेंट बॉक्स में धला दू रहा हूं और उस पर माइप आप्लिकेशन की लिंक भी डाल दूँगा तो इसको अटाइंड कर सकते हैं और यह सब चीज़ें करने के बाद आप लोगों को सामके साथ वजवाली प्लास को भी कंटिमूर करना है जिसके बाद यह तीनों चीज़ा आप जारी रखते हैं तो डेफिनेटली जो है आप अपने ग्रूप डीटे पेपर में कम से कम 70 प्लस स्टोर्ट रहेंगे ओके